आज हम लोग Construction Material का अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे पेंट एंड वार्निशेस। ठीक है, क्या अभी तक आप लोगों ने जो टॉपिक पढ़े, आप अभी तक अगर नहीं पढ़ पाए तो पहले उनको पढ़िए, बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक थे और चूँकि शुरुआत के हैं तो उनसे क्वेश्चन भी बनते हैं ठीक ठाक। अभी जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ उसमें सिलेबस क्या क्या पढ़ाऊँगा वो भी बता दूंगा, और पेंट ज़्यादा लंबा नहीं हो सकता है, एक ही वीडियो में ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा ये आपका। ठीक है, सबसे ज़रूरी चीज़ कि हम जब भी मैं दिखाता हूँ तो मैं अपने मन से, देखिए टीचर कई तरह से पढ़ाते हैं, सबका अपना तरीका होता है। शुरुआती लेवल पर अगर मैं पढ़ाऊँगा तो मैं आपको कुछ बिना वजह के ज्ञान दूंगा जो रिलेवेंट नहीं रहेंगे आपके सर। ठीक है, आपको लगेगा कि ये वाले सर हमको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहे हैं, कोई भी दे सकता है, मैं भी दे सकता हूँ। ठीक है, आज जो दौर चल रहा है उसमें सबसे मुश्किल जानते हैं क्या है? बहुत सारी जानकारी उपलब्ध है। पहले जानकारी नहीं मिलती थी दोस्त, अब इतनी जानकारी गूगल से एक पूछो दस बताता है, समझ में नहीं आता कि इसमें से क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। तो तुमको मैं ये सिखा रहा हूं तुम्हारे फर्स्ट ईयर से कि तुमको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, क्योंकि जानते हो आज यदि तुम ये नहीं सीखे तो तुम्हें आदत लग जाएगी कुछ भी पढ़ने की। अच्छा लगने वाली चीज़ें भी पढ़ते हैं लोग, मैं अच्छा लगने वाली बहुत सारी चीज़ पढ़ा सकता हूँ तुम्हें, यकीन मानो तुम्हें मज़ा भी आएगा, अच्छा भी, अच्छा तो इसमें भी लग रहा होगा, जितने लोग पढ़े होंगे उनको अच्छा लग रहा होगा। लेकिन बस इतना जान लीजिए दोस्त कि जो मैं अभी पढ़ाने जा रहा हूँ वो रिलेवेंट होके पढ़ाऊँगा और हमेशा आपको सिलेबस दिखा के पढ़ाता हूँ। ऐसा नहीं कि वो शुरू हुए कहीं से कुछ का कुछ बोले चले। कई बच्चों के कई पब्लिकेशन की किताबों में बातें अलग होती हैं, सर हमारी किताब में ये दिया है, क्या करें हम आपकी किताब किताब नहीं पढ़ना है जानकारी के लिए। अब ये कहें सर किताब नहीं पढ़ना, वाह, किताब का मतलब उसमें जो जो लिखा है वो आप पढ़िए, लेकिन कम से कम इसको तो पढ़िए ही जो दिया गया है, कम से कम इसको तो पढ़िए ही, उसके बाद पढ़िए किताब। कई बार ऐसा होगा इसमें कई चीजें आपको किताब में नहीं मिलेंगी, तब आप क्या करेंगे? मैं तो वो भी पढ़ाऊंगा जो आपके बुक में है ही नहीं। और जो मैंने आपको Construction Material पढ़ाया है वो थोड़ा सा पुश करके पढ़ाया आगे के लिए, बजाय गिट्टी उठाओ मिट्टी डालो इन सब चीज़ों से ऊपर पढ़ाया हूँ। बहुत सारे लोग आपको ये भी बोल देंगे Construction Material थ्योरेटिकल है, परेशान मत होइए, जो इसको थ्योरी केवल समझने की गलती करेगा वो फंसेगा, इसमें बहुत टेक्निकलिटी है। ठीक है, और इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं थ्योरेटिकल पढ़ाता हूँ, आगे आप अभी फर्स्ट ईयर में हैं, सेकेंड ईयर से आपको मैं ही मिलूंगा। फर्स्ट ईयर में खूब मैथ Physics केमिस्ट्री पढ़ लीजिए आप, मैं ही मिलूंगा आपको और मैं ही लेके चलूंगा आपको अंत तक आपके Diploma के। ठीक है, आइए पेंट एंड वार्निशेस, चैप्टर का नाम है पेंट्स एंड वार्निशेस। ठीक है, चैप्टर का क्या नाम है? पेंट एंड वार्निशेस, यानी इसमें पेंट भी पढ़ना और वार्निश भी। टॉपिक क्या क्या है? पहला चैप्टर में टॉपिक है इंट्रोडक्शन, यानी पेंट के बारे में बताइए, इसके क्या पर्पज और यूज है, मतलब पेंट करने का क्या उद्देश्य है और क्या इसके यूजेस हैं, यानी क्या इसके प्रयोग हैं। बड़ी वाहियात सी बात है, लेकिन हमें तो लिखने के लिए चाहिए पॉइंट्स।
टाइप्स कितने होते हैं पेंट के, इंग्रेडिएंट्स माने किनसे मिल के पेंट बनता है, पेंट के अंदर क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, और ऑयल पेंट का यूज, वाटर पेंट का यूज और सीमेंट पेंट का यूज, ये चीजों को समझना है हमको। Covering capacity of various paint, अलग अलग तरह के जो पेंट होते हैं उनकी कवरिंग कैपेसिटी। अब ये कवरिंग कैपेसिटी क्या होती है, आच्छादन उसका जो कहते हैं क्षमता। अभी बताऊंगा कवरिंग कैपेसिटी क्या होती है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, आसान सा, ये उतना टिपिकल नहीं, मैंने पूरा टॉपिक ही उतना नहीं, आपको सबसे ज़्यादा टाइम लेने वाला टॉपिक इसमें यही है, ये जो सेकंड वाला है ना, यही सबसे ज़्यादा टाइम लेने वाला है। Types, properties and usage of varnishes, varnish छोटा सा टॉपिक है, इसको पढ़ना है। एक लास्ट टॉपिक है trade name of different products. कुछ लोगों को लग रहा है इंग्लिश में पढ़ा रहा हूँ, भैया सिलेबस है, मैं हिंदी में ही पढ़ाऊंगा आपको और इंग्लिश दोनों मिला करके, ठीक है। Trade name of different products मतलब अलग अलग प्रोडक्ट के बाजारू नाम क्या है, ठीक है ना। अब आप जानते हैं जैसे सीमेंट पेंट है, ठीक है, सीमेंट पेंट, असल में सीमेंट पेंट को बाजार में हम लोग स्नोसेम के नाम से जानते हैं। किससे नाम से? स्नोसेम। कुछ लोग बोलचाल में मिस्त्री लोग समोसम समोसम बोलते हैं, वो स्नोसेम होता है, या इसको सोलोक्रीट के नाम से जानते हैं, ठीक है ना, सोलोक्रीट के नाम से जानते हैं, सिल्वीक्रीट के नाम से जानते हैं। तो बाजार में किसी चीज का जो नाम फेमस रहता है वो अलग चलता है जनरली, और जो हम लोग पढ़ते हैं उसका एक्चुअल नाम वो अलग होता है। जैसे साइंटिस्ट नहीं होते हैं, साइंटिस्ट अपने लिए, जैसे आप पूछता है आपसे इस इस चीज का वैज्ञानिक नाम बताइए, साइंटिस्ट नेम है, साइंटिफिक नेम इसका क्या है। साइंटिफिक नेम का मतलब होता है वैज्ञानिक उसको अपनी भाषा में कुछ और बोलते हैं और आम आदमियों के लिए वो अलग चीज होती है, ठीक है। तो सीमेंट पेंट या हम लोग जो इंजीनियर्स एक भाषा यूज करते हैं उसके अलावा उसका ट्रेड नेम अलग हो सकता है, ठीक है ना। ट्रेड नेम मतलब बाजारू नाम किसी भी पदार्थ का, ठीक है ना, किसी भी पदार्थ का बाजारू नाम अलग हो सकता है और इंजीनियर्स उसको अपनी भाषा में अलग नाम से बुला सकते हैं, ठीक है। तो वैसे तो ये भी कोई टॉपिक नहीं है, इसमें ज्यादातर केवल सीमेंट पेंट की ही बात करता है। अब डिफरेंट प्रोडक्ट, डिफरेंट में हम पेंट ही पढ़ रहे हैं ना, तो पेंट में जो ऐसे पेंट आए, जो भी ऐसे पेंट मिलेंगे जिनका बाजारू नाम अलग होगा तो वहीं पे बता दिया जाएगा उसको, ये अलग से कोई टॉपिक नहीं है। जो भी पेंट का नाम, जैसे मान लीजिए सीमेंट पेंट हम बोलते हैं, बाजार में ये चल रहा है, तो हम उसी टाइम बता देंगे जिसका दिखने लायक होगा। ये कोई टॉपिक अपने आप में नहीं है। आपको मेजर देखिए ये दोनों टॉपिक हैं, बाकी थोड़ा सा ये है और ये एक लाइन और ये कोई टॉपिक ही नहीं है, थोड़ा सा ये, ठीक है ना, यानी इतना ही टॉपिक आपको पढ़ना है। समझ गए तो आगे चला जाए, ठीक है।
समझ गए? तो अब आगे चला जाए हम लोग। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक, क्या है, पेंट और वार्निश के बारे में पढ़ेंगे, फिर दोनों में अंतर क्या है उसको भी मैं पहले ही डिफाइन कर दूंगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पेंट के बारे में, ठीक है ना। तो पेंट के बारे में मैं क्या बोलूं, पेंट के बारे में मैं क्या बोलूं कि पेंट क्या है। तो पेंट देखिए, पेंट की कोई परिभाषा, आप लोग पेंट समय से बहुत यूज करते आ रहे हैं पेंट को, तो इसको बताने की जरूरत नहीं है। पेंट के बारे में सीधी सी बात बोलूं तो पेंट एक ऐसा पदार्थ है, ठीक है ना, जो किसी भी संरचना पर अंतिम रूप से संपूर्ति के रूप में, हिंदी बोल रहा हूं, अंतिम रूप से संपूर्ति के रूप में प्रयोग किया जाता है, जो संरचना के ऊपर एक ऐसा अपारदर्शी परत बना देता है जिससे इसकी सुरक्षा होती है, साथ ही साथ इसकी सुंदरता भी बढ़ती है। ये हुई पेंट की हिंदी परिभाषा। यानी पेंट के बारे में बोलें कि it is a substance that is used as a final finish material on a surface as a coating to protect और डेकोरेट द सरफेस। हमने क्या बोला, इंग्लिश में भी बोला आपसे, हिंदी में भी बोला इसको, ठीक है ना। यानी टू प्रोटेक्ट और decorate a surface we need a substance that is called paint. Paint is an im मतलब ओपैक ये क्रिएट करता है। ओपैक का मतलब होता है अपारदर्शी, ओपैक लेयर। मतलब अगर हम परिभाषा लिखे ही दें, it is it is it is a substance substance which create create an opaque layer opaque layer on a surface on a surface when applied. It protects it protects protects and make the surface make the surface make the surface surface appearance appearance better. माने हमने इसलिए लिख के दिखाया कि कुछ लोग ये ना कहें कि खाली मुंह से बक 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 करते रहते हैं, लिखते नहीं कुछ। तो मैंने आपको लिख के भी बता दिया। कुछ लोग कहेंगे सर बड़े दुष्ट आदमी हैं आप, इंग्लिश में लिख रहे हैं, हिंदी में लिख देते हैं भाई। हिंदी में लिखने से क्या मतलब थोड़ा मेरा हाथ उसमें ऐसे घुमाना पड़ता है ज़्यादा, ये खटखट खटखट चलता है, मैं बोल दे रहा हूँ। It is a substance which create an opaque. कहें सर पेंट के बारे में इतना झेंझ किए जा रहे हैं, लिखना सीखो, देखो कैसे लिखते हैं। कहते हैं कि पेंट एक ऐसा पदार्थ है जो किसी सतह पर जब लगाया जाता है तो एक अपारदर्शी परत तैयार करता है, यह सतह को बचाता है, साथ साथ उसको सुंदर भी बनाता है। ये इसकी हिंदी बात होगी, ठीक है ना। तो देखो मैं समझाता चल रहा हूं, अब थोड़ा ये लिखने में समय नहीं वेस्ट करना है, मैं बोलूंगा तुम सुनो, जहां लिखने वाली चीज रहेगी लिखूंगा। पेंट में उतना लिखने और डायग्राम वाली चीजें है ही नहीं, जीरो डायग्राम है पेंट में, ठीक है।
अगर मैं बोलूं कि पेंट कितने टाइप के हो सकते हैं, it can be classified, it can be classified यानी ये वर्गीकृत किया जा सकता है। पेंट को कितने तरह से वर्गीकृत किया जा सकता है, न जाने कितने तरह से, कुछ एक आध तरह के नाम भी लिख लेते हैं, ठीक है ना। जैसे हम लोग बोलेंगे इनको ऐसे समझिएगा, ऑयल पेंट, ऑयल पेंट यानी देखो पेंट कोई भी हो, पेंट का जो नाम रखा जाता है ना, name of the paint, name of the paint, paint is generally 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 kept as kept as the base used in it, used in it. यानी अभी इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि इस मुद्दे का मतलब है। पेंट जिन पदार्थों से मिलकर बना होता है वो होता है base, vehicle, thinner, inert filler, drier and colouring pigment. ये छह चीजें होती हैं जिनसे मिलकर एक पेंट बना होता है, ठीक है। तो पेंट जब उनसे मिलकर बनता है ना, तो उसमें बेस एक चीज होती है। बेस मतलब जो भारी मात्रा में पेंट में होता है वो उसका बेस होता है, जो धातुओं के ऑक्साइड होते हैं जनरली, अभी बताएंगे, तो उन्हीं के आधार पर पेंट का नाम लिया जाता है। अभी मैं जब बोल रहा हूं ऑयल पेंट, तो इसमें व्हीकल के फॉर्म में ऑयल का प्रयोग है। ज्यादातर ऑयल जितना भी पेंट तुम देखते हो ना, दरवाजे खिड़की पर करते हो या घरों में करते हो, वो सब पेंट जनरली ऑयल पेंट होते हैं। लेकिन जो डिस्टेम्पर करते हो, पाउडर में आता है, पानी मिला के घोल के लगा दिए, वो वाटर पेंट कहा जाता है, ठीक है। इसी तरीके से पेंट को oil paint, water paint, water paint, या फिर इनको कई बार हम लोग दूसरा, यदि सीमेंट का बेस बना हो तो हम लोग इसमें क्या कह सकते हैं इसको, सीमेंट पेंट, बिटुमिनस पेंट, जब बिटुमिन का बेस बना हो। अभी अभी देखो धीरे धीरे कपाट खुलेगा, मैं अभी बताऊंगा। बिटुमिनस पेंट, बिटुमिन क्या होता है ये मिसलेनियस पदार्थ में मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो इसके बाद एक चैप्टर है उसमें इसके बारे में ज्यादा डिटेल में मिलेगा। मिसलेनियस इसके बाद नहीं, उसके बाद के बाद, ठीक है ना। इस टाइप से ल्यूमिनस पेंट, क्लोरिनेटेड रबर, मतलब जिस चीज का पेंट बना हो इस टाइप के पेंट आपके आ, मतलब यही चार नहीं है, और भी पेंट हो सकते हैं। ऑयल पेंट के अलावा जैसे मैं अभी सबका नाम भी लिखूंगा और सबके बारे में भी बताऊंगा, मैंने एक हल्का सा एग्जाम्पल दिया कि पेंट इस इस तरह के हो सकते हैं, ठीक है। बाकी नोट्स में आपको डिटेल में मिलेंगी चीजें, डोंट वरी अबाउट इट। तो अभी नेम ऑफ द पेंट हमने यानी generally kept at the base of the, ये हमने बता दिया आपको कि जो पेंट का नाम रखा जाता है वो जनरली उसमें प्रयोग किए गए मुख्य पदार्थ के नाम पर रखा जाता है, और वो मुख्य पदार्थ पेंट में जनरली बेस होता है, ठीक है ना।
ऐसा नहीं है जैसे अब ऑयल पेंट बेस नहीं है, ऑयल बेस नहीं है, ऑयल व्हीकल है, बट ज़्यादातर पेंट जो होते हैं, अभी ऐसे नहीं समझ में आएगा, जब इसके पार्ट पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा कि क्यों ऐसा कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये था पेंट के बारे में थोड़ा सा। अब हम लोग देखिए सिलेबस में हम लोग का अगला पॉइंट क्या है, यदि मैं आपसे बोलूं सिलेबस में अगला पॉइंट क्या है तो आप तुरंत देखेंगे सर इंट्रोडक्शन तो आपने दे दिया, सर आपने इंट्रोडक्शन तो दे दिया, पर्पज और यूज भी बता दीजिए। मैं कहूंगा लाओ वही बता देते हैं। तो मैं बताऊंगा आप आपको क्या पर्पज एंड यूजेज, और जो पर्पज है वही यूज भी है। Purpose and usage of paint, purpose and usage of paint, ठीक है ना। पर्पज और यूज क्या है पेंट का। अब देखिएगा यहाँ पे ये क्या क्या करता है। यदि मैं पूछूं कि पेंट में पर्पज क्या, पेंट करने का क्या उद्देश्य है या क्या प्रयोग है इसका, बात तो एक ही हुई। अरे जो उद्देश्य होगा उस वही तो उसका प्रयोग भी है एक तरह से। तो मैं ये कह सकता हूं कि पेंट में सबसे पहले ये क्या करता है, इसका मुख्य काम क्या है, प्रोटेक्शन यानी सुरक्षा। ये क्या होता है, प्रोटेक्शन यानी क्या होता है, सुरक्षा, ठीक है ना। प्रोटेक्शन यानी सुरक्षा, ठीक है ना। यानी अगर हम लोग पूछें कि पेंट क्या करता है तो पहली चीज ये सुरक्षा करता है। किसकी सुरक्षा करता है, जिस चीज पे किया जाएगा उसकी सुरक्षा करेगा, ठीक है, जाहिर सी बात है। यदि मैं कहूं तो पेंट जो होता है ज्यादा, इसमें लिखिएगा थोड़ा सा आप इसमें प्रोटेक्टर में लिखिएगा, पेंट जिस सतह पर किया जाता है उस सतह पर एक सुरक्षा कवच का काम करता है। ये इसके मौस ये इसको मौसम के कुप्रभावों, अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस या अन्य बरसात और धूप से इनको बचाता है। माने बरसात धूप यानी मौसम के प्रभाव होगा, ठीक है ना। कई बार ऐसे मेटल्स जिन पर जंग लग सकती थी, पेंट उनको ऑक्सीडेशन से यानी उनकी रस्टिंग से भी बचाता है। पेंट में सुरक्षा पहला मौसम से सुरक्षा करेगा, दूसरा यूवी रेज जो है उनसे सुरक्षा करेगा, तीसरा वो किसी रस्ट होने वाले मटेरियल यानी लोहे के पदार्थों को ऑक्सीडेशन यानी उनके जंग लगने से भी क्या होता है, बचाता है। या लकड़ी के जो फर्नीचर वगैरह हैं उनमें फंगस लगने से या उनका डीके होने से भी क्या करता है, बचाता है। बात समझ रहे ना। ये सब सुरक्षा के तीन चार पॉइंट हुए उसके। इसके अलावा सुरक्षा के अलावा इसका यूज क्या होता है, अगला यूज होता है इसका डेकोरेशन। क्या होता है, डेकोरेशन। क्लियर है। डेकोरेशन मतलब होता है सजावट का काम करता है। सुरक्षा उसके साथ साथ क्या करेगा ये, सजावट। सजावट में ये कैसे काम करेगा, सजावट में ये कैसे काम करेगा, जितना भी पेंट जिन सतहों पर भी किया जाता है, ठीक है ना, वो उन उस सतह को पहले की तुलना में सुंदर बनाता है। और अलग अलग तरह के पेंट का प्रयोग अलग अलग जगहों पर सुंदरता के पॉइंट से किया जाता है। ये नहीं कि हर कलर का पेंट हर जगह पर या हर तरीके का पेंट हर जगह पर किया जाए, हर जगहों पर किया जाने वाला पेंट उनकी सुंदरता के हिसाब से किया जाता है, ठीक है ना। चाहे ये गाड़ियों पर किया जाता हो, चाहे लोहे लकड़ी पर किया जाता हो, चाहे भवन की दीवारों पर किया जाता हो, हर जगह जहां भी पेंट अप्लाई किया जाता है वो उसके डेकोरेशन का भी काम करता है, ठीक है। साथ साथ में ये आर्ट, आर्ट का मतलब क्या होता है, आर्ट का मतलब क्या होता है, एक चीज जान लीजिएगा, पेंट जो होता है ना वो आर्टिस्ट जानते हैं, पेंटिंग केवल हम लोग सिविल इंजीनियरिंग में करते हैं क्या, पेंट का यूज हम लोग आर्टिस्टिक वर्क में भी करते हैं, जहां पर कई बार लोगों को पेंटिंग के लिए जानते हैं आर्ट गैलरी वगैरह में जो लोग बना बना के पेंटिंग बेचते हैं वो लोग भी पेंट का ही प्रयोग करके आर्ट्स को बनाते हैं। आर्ट आर्ट में पेन, पेन का पेंट का प्रयोग कागज पर, लकड़ी के बोर्ड पर, इन जगहों पर वैल्यूएबल पेंटिंग्स के रूप में भी की जाती है, ठीक है। इसके अलावा पेंट information बोर्ड पर, information information बोर्ड, आप कभी सड़क पर चल रहे होते हैं, लिखा रहता है कि फलाना जगह फलाना किलोमीटर, मतलब कोई जगह एक इतनी दूरी पर है या इधर जाने के लिए इधर मुड़े, वो सब किसकी मदद से किया गया रहता है, पेंट की वजह से। यानी basically these are used as information board, sign board, sign board सूचना पट्ट जिनको बोलते हैं, साइन बोर्ड या information बोर्ड पर, या फिर किसी मार्किंग पर, मार्किंग मतलब कोई निशान रोड पर बना रहता है तो ओवरटेक कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, साथ साथ में कोई वार्निंग दी रहे कि आगे बहुत भयंकर खतरा है मत जाओ, फिर तुम रॉन्ग टर्न ले लोगे, फिर फाइनल डेस्टिनेशन हो जाएगा, मतलब ये सब चीजें, ठीक है ना। <clears throat> तो ये सब चीजें हैं। कई लोग इसको एडवर्टीजमेंट के लिए भी पेंट का पेंटिंग करवा देते हैं, किसी की आज रात में सोए कल देखें बगल वाली दीवार पे पूरा रंगा हुआ है, ठीक है ना। तो कुछ लोग इन पेंट का यूज किसके लिए करते हैं, एडवर्टीजमेंट के लिए भी करते हैं। तो ये सब हैं, कहीं ना कहीं ये सब क्या है, information है। ये सब क्या है, कहीं ना कहीं information है। तो पेंट का काम प्रोटेक्शन, डेकोरेशन, आर्ट और information, और उनमें क्या क्या हो सकता था ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब हमें क्या पढ़ना है, हमने आपको इसके प्रयोग भी बता दिए, हमने आपको देखिए introduction, purpose, usage of paint. अब बनाना है टाइप्स ऑफ पेंट, फिर आएंगे इंग्रेडिएंट्स, फिर आएंगे प्रॉपर्टी। तो पहले हम बात करेंगे किस पर, टाइप ऑफ पेंट पर, ठीक है ना। पहले हम किस पर बात करेंगे, टाइप ऑफ पेंट पर। I hope तुम लोग थोड़ा थोड़ा समझ रहे होगे चीजों को, अब रफ्तार पकड़ चुके हैं हम लोग। अब आते हैं हम लोग किस पर, टाइप्स ऑफ पेंट्स पर। टाइप्स ऑफ पेंट यानी पेंट के टाइप पर, ठीक है ना।
पेंट के टाइप में क्या पढ़ा जाए, बहुत सारे, मतलब ऐसे अगर पूछें कि paints are of following type तो ये बकवास बात होगी, ठीक है ना, कि कितने टाइप या थ्री फोर फाइव टाइप नहीं होता है, मैंने इसका कोई लिमिटिंग नहीं है, जितना याद आए उतना एग्जाम में लिखना। यानी अच्छा ये भी नहीं पूछता है कि डायरेक्टली कहीं वो नहीं पूछता है कि पेंट के विभिन्न प्रकार को समझाइए, लेकिन पूछ दिया तुम्हें जितने नाम याद आ रहे हैं वो सारे नाम तुम लिख डालना, ठीक है ना। यदि मैं लिखूंगा कि पेंट कितने टाइप के हो सकते हैं, several varieties of paints are available in the market, some of these or some of those are as follows, ठीक है ना। यानी हम लोग लिख सकते हैं कि हम लोग यहां पर लिख सकते हैं कि सेवरल टाइप्स ऑफ, सेवरल यानी विभिन्न प्रकार के, several types of types of paints paints are available in the market in the market of different colors, of different colors। कुछ लोग सोच रहे होंगे सर आप एशियन पेंट का कब नाम लेंगे, कब से तो पेंट पढ़ा ही रहे हैं, इतना सारा पेंट का नाम ले रहे हैं, एशियन पेंट का नाम ले रहे हैं। वो एशियन पेंट कंपनी का नाम है, उसमें वो पेंट कौन सी देती है, वो पेंट दूसरा होता है, ठीक है ना। पेंट का अपना एक बेस नाम होता है, ठीक है। तुम लोग हमें सीमेंट पूरा पढ़ डाले, वाइट सीमेंट, कलर सीमेंट, उसके बाद ओपीसी, पीपीसी, उसमें ना जेपी सीमेंट आया, ना रिलायंस सीमेंट आया, ना अल्ट्राटेक आया। समझ में आ रही बात ना। तो एक एक लड़का था उसमें, उससे वाइवा में पूछा गया, 2020 वाला लड़का था, उससे पूछा गया कि सीमेंट के कितने प्रकार होते हैं, तो बोला कि अल्ट्राटेक, बिरला, जेपी। उसका क्या गलती था, जब कोविड में उसका क्लास चलवाया नहीं कोई, तो उससे उठा के सीधे वाइवा में एग्जाम लिया जा रहा, तो उसकी क्या ही गलती है। तो बता रहा था यही सब। फिर एग्जामिनर को भी ग्लानि हुआ इस बात पे कि बेचारों को पढ़ाए बिना एग्जाम लिया जा रहा है, ठीक है। तो ये मत जानो, वो सब कंपनियों के नाम है दोस्त। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स के सीमेंट, ठीक है ना, डिफरेंट कलर्स। अब इसी में हम आगे बढ़ाते हैं, some of some of those are as follows, some of those are as follows, ठीक है ना। उसमें से कुछ जो होते हैं वो क्या होते हैं, इसमें <clears throat> ना बोला मैंने क्या बोला कि सम ऑफ दोज, उनमें से कुछ जो है निम्नलिखित हैं। क्या क्या है, चलिए हम एक एक करके नाम लिख देते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले हमने लिख दिया, और थोड़ा थोड़ा इसी में बताते भी जाऊंगा। मैंने क्या नाम लिखा, ऑयल पेंट, ऑयल पेंट। फिर हम नाम भी लिखेंगे, फिर एक ही साथ सबको इलेबोरेट भी कर देंगे, ठीक है ना। ऑयल पेंट मैंने बोला, फिर उसके बाद मैंने जो खास है मैं उनका नाम पहले ले रहा हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले मैंने बोला ऑयल पेंट, उसके बाद मैंने बोला आपका।
वाटर पेंट, ठीक है ना। उसके बाद मैंने आपसे बोला सीमेंट पेंट, ठीक है ना। अच्छा, मुझे पता नहीं क्यों इसको पढ़ाते समय ना ऐसा लग रहा है कि मुझे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स को पढ़ा देना चाहिए था। जैसे यहाँ पे लिखा ना, क्योंकि थोड़ा सा ना ये क्रम गड़बड़ किया है, ये क्रम गड़बड़ किया है। जैसे टाइप्स के बाद इंग्रेडिएंट बोला है, इंग्रेडिएंट्स को पहले पढ़ा के टाइप पढ़ाना चाहिए था। चलिए, लेकिन मैं अभी क्या करता हूँ ना, ठीक है, मैं आपको लेके चलूंगा, समझा दूंगा, बट उसको पहले इंग्रेडिएंट्स पढ़ाना चाहिए था ताकि आपको पता चले कि पेंट में होता है। चलिए मैं नाम लिख के पहले इंग्रेडिएंट्स बता देता हूँ, उसके बाद मैं आता हूँ टाइप पे, ठीक है ना, ताकि आप चीज़ों को बेहतर समझ पाए। सीमेंट पेंट मैंने बोला, ठीक है ना। इसके अलावा मैंने आपसे बोल दिया बिटुमिनस पेंट, बिटुमिनस पेंट। उसके बाद आप मान लीजिए आपका है एस्बेस्टस पेंट, एस्बेस्टस पेंट, ठीक है ना। उसके बाद मैंने आपसे ले लिया प्लास्टिक पेंट, प्लास्टिक पेंट। ये छह पेंट हम हमने लिखे। फिर मान लीजिए हमने आपको दे दिया प्लास्टिक पेंट के बाद हमने ले लिया <clears throat> आपका एल्यूमिनियम पेंट, एल्यूमिनियम पेंट, ठीक है। उसके बाद हमने आपका ले लिया आ, प्लास्टिक हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। उसके बाद आपका आ जाता है ल्यूमिनस पेंट, ल्यूमिनस पेंट। इनका कोई हिंदी नाम नहीं है, यही याद रखना है, ठीक है ना। इनका कोई हिंदी याद करने की कोशिश मत करिएगा, ठीक है ना। ल्यूमिनस पेंट हो गया। उसके बाद इमल्सन आ गया। सेल्यूलोज पहले लिख लीजिएगा, सेल्यूलोज, ये थोड़ा समझने वाला है, सेल्यूलोज पेंट, ठीक है ना। फिर उसके बाद आपका आ गया इमल्सन, उसके बाद आपका आ गया इमल्सन, इमल्सन पेंट। और ग्यारह नंबर पे मान लीजिए आपका आ गया इनेमल, इनेमल। सारे पेंट में अपनी एक खास बात होगी दोस्त, ठीक है ना। इसके बाद और भी हो सकते हैं, मैं इतना ही एक नंबर और लिख दीजिएगा, सिंथेटिक रबर का, synthetic rubber paint, rubber paint. इतने टाइप के पेंट के नाम हमने यहाँ पे छाप डाले। सबके बारे में थोड़ा थोड़ा जानना है, हल्का हल्का समझना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसमें किसके बारे में, ऑयल पेंट के बारे में, ठीक है ना। ऑयल पेंट के बारे में पहले वो मैं बता लूँ आपको इंग्रेडिएंट्स, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इंग्रेडिएंट्स पर थोड़ा सा समझ लेते हैं। क्यों यार, समझाना ही है, लिखने को तुम देखो कॉपी में कैसे ही लिखो, एग्जाम ये थोड़ी आएगा। कहोगे सर, मैं सोच सकते हो कि सर पहले इसको क्यों पढ़ा रहे हैं आप।
कॉपी तुम्हारी कोई चेक करने नहीं आता। पहले बच, अगर तुम्हारा फर्स्ट ईयर है इसलिए मैं इतना समझा रहा हूँ, सेकंड ईयर से मैं इतना नहीं समझाऊंगा, तुम समझ जाओगे, ठीक है। जब भी तुम कॉपी में कोई चीज लिखते हो तो उसको इतना मत सजाओ, लिखो सजा करके, लेकिन एग्जाम में वो थोड़ी पूछे। एग्जाम पूछे इंग्रेडिएंट्स ऑफ सीमेंट समझाइए, पेंट समझाइए, आप उसको बढ़िया लिखने का प्रयास करिएगा। यहाँ कॉपी में चीजों को आना जरूरी है, वो कॉपी कहीं चेक नहीं होती Diploma की, ठीक है ना, कोई चेक नहीं करने वाला। आपके क्लास टीचर आपको ऐसे लिख करके ऐसे नहीं करने वाले हैं, उस चीज से अब निकल आइए, ठीक है ना, ठीक है। इस चीज का आप कोई मतलब नहीं है। अब आप जो करेंगे वो आपके सामने प्रत्यक्ष दिख जाएगा, उनको बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अब क्या है, इंग्रेडिएंट्स ऑफ पेंट के बारे में हम लोग यदि बात करें, इंग्रेडिएंट्स ऑफ पेंट क्या है? देखो, इंग्रेडिएंट्स का मतलब होता है कोई भी पेंट सामान्यतः किन चीजों से मिलकर बना होता है, ठीक है ना, सामान्यतः किन चीजों से मिलकर बना होता है और उन चीजों का क्या रोल होता है सीमेंट पेंट के अंदर। तो इंग्रेडिएंट्स में हम लोग सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेसिक इंग्रेडिएंट्स। जैसे आप तुमको मैं बोलूं कि सब्जी बनानी है तो तुमको अच्छे से मालूम है सब्जी बनाने के लिए सब्जी तुम कोई भी लो, लेकिन सब्जी के साथ नमक चाहिए, हल्दी चाहिए, मसाला चाहिए, उसके साथ कुछ एडिशनल आपको प्याज टमाटर चाहिए, ये तो चाहिए ही चाहिए ना। आप चाहे सब्जी जिसकी बनाओ वो ले लेना। तो पेंट जो जो भी पेंट तुम लो, लेकिन उसके लिए कुछ जरूरी चीजें तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना। तो हम लोग basic ingredients and and their function, and their function, यानी इसको हम बोलेंगे क्या, हाँ, मूल मूल संघटक संघटक और और उनके उनके प्रकार, यानी पेंट में जो मूल चीजें पाई जा रही हैं वो और उनके प्रकार। कौन कौन सी मूल चीजें हैं सीमेंट के अंदर, यदि मैं आपसे बात करूं, देखिए मूल चीजों में छह मुख्य चीजें होती हैं। सबसे पहली चीज किसी भी सीमेंट आ, किसी भी पेंट के अंदर वो होता है पेंट का बेस, यानी इसको बोलते हैं हम लोग आधार। दूसरा चीज पेंट के अंदर होता है व्हीकल, व्हीकल इसको बोलते हैं वाहक, वाहक। तीसरा आपका होता है इनर्ट फीलर, यानी इसको बोलते हैं हम लोग अक्रिय पूरक, अक्रिय पूरक। चौथी चीज होती है आपका कलरिंग पिगमेंट, कलरिंग पिगमेंट यानी इसको बोलते हैं रंग वर्णक, ठीक है ना। और पांचवी चीज आपकी जो होती है वो होती है एक दो तीन चार पांच, ड्रायर। ड्रायर यानी इसको बोलते हैं हम लोग शोषक। और लास्ट में हम लोग का आता है थिनर, या फिर इसका दूसरा नाम है सॉल्वेंट, या इसको बोलते हैं हम लोग विलायक, ठीक है ना, हिंदी नाम बता रहा हूं, ठीक है। ये सब किसी भी पेंट के अंदर ये चीजें पाई ही जाती हैं, किसी भी पेंट के अंदर ये चीजें पाई ही जाती हैं। अब एक चीज बताइएगा, किसी भी पेंट में बेस का क्या अर्थ है, बेस शब्द का क्या मतलब होता है पेंट के अंदर? ये ना एक सॉलिड पदार्थ होता है जो ज्यादातर किसी न किसी धातुओं के ऑक्साइड होते हैं। आपको जब मैं पहले शुरू किया था पढ़ाना Construction Material या Building Material, तो मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी पर जो भी चीजें पाई जाती हैं, आपने भारी मात्रा में पृथ्वी पर एल्यूमिना, चूना और सिलिका के बारे में सुना था। ये सिलिकॉन के ऑक्साइड, एल्यूमिनियम के ऑक्साइड, जैसे लोहे में जब जंग लगती है तो क्या होता है बताइए, लोहा जब झड़ता है जंग खा करके तो देखते हैं वो बुरादा चूरा मिल जाएगा मिट्टी में। मिट्टी इन्हीं चीजों से मिलके बनी है, तमाम तरह के मेटल्स के ऑक्साइड से मिलके ही मिट्टी बनी है। समझ में आ रही बात ना? तो मोटा मोटा मैं आपसे कह दूं यहाँ पे कि वाहक सॉरी बेस यानी आधार जो होते हैं वो ज्यादातर ज्यादातर मेटल्स के ऑक्साइड्स होते हैं जो पाउडर फॉर्म में जो पाउडर फॉर्म में पेंट के मूल पदार्थ के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। जब जब पेंट को ऐसे आप सूख कर देते हैं, सूख जाता है ना, तो वो वही बचता है अंत में, जो दरवाजे पे चिपका हुआ मिलेगा, जब कर दिए सूख गया तो वो जो रंग बिरंगा चीज दिख रहा है ना, रंग बिरंगा नहीं, रंग तो अलग से मिलाए जाते हैं, लेकिन जो उस पर बचता है अंत में वो क्या बचता है, उसका आधार बचता है, ठीक है ना। यानी पेंट के अंदर जो सॉलिड बात है, यानी जो मेन, जैसे सब्जी बनानी है आपको, करी बनानी है, तो करी में आपने आलू गोभी की सब्जी बनाई तो आलू गोभी is the base material जिससे बना है सब्जी, बाकी चीजें तो उसके सहायक के रूप में, ठीक है ना। तो दिस इज द आलू गोभी ऑफ आलू गोभी करी, ठीक है। तो हमने कहा base is what, base is the main material, ठीक है। लेकिन क्या ये बेस डायरेक्टली लग जाएगा? लग ही नहीं पाएगा, वो पाउडर फॉर्म है। इसका मुख्य काम क्या है? यदि मैं पूछूं कि बेस का मुख्य काम है, तो यह ये ना पहली बात कि बॉडी को एक अपारदर्शी सतह प्रदान करता है, ठीक है ना। ये अंदर जैसे कई बार आप लोग देखे होंगे फर्नीचर में आर पारदर्शी होता है ना, लकड़ी की चीज है तो वो दिखती है कि नीचे लकड़ी है और छूने में बड़ा चिकना लगता है, तो वो अपारदर्शी नहीं, पारदर्शी वार्निश होता है। वो वार्निश के बारे में अभी हम लोग पढ़ेंगे। वार्निश क्या करता है ना, वो आर पार विजिबल करता है। कभी देखे होंगे लकड़ी का सोफा बना है और उसके ऊपर एकदम चिकना चिकना है और लकड़ी दिख रही है अंदर से, तो वो वार्निश किया गया है उसके ऊपर, ठीक है। पेंट होता तो वो ढक जाता, दिखता ही नहीं किस कलर का है, ठीक है ना। पेंटिंग से क्या होती है, ढक जाती है ये चीजें, क्लियर है। तो मैंने हमने क्या कहा आपसे, बेस क्या करता है, सतह के ऊपर एक अपारदर्शी परत तैयार करता है और यह परत सतह के सभी दोषों को, ठीक है ना, यानी जो भी इसमें मतलब फॉल्ट्स हैं उनको ढक देता है। यानी कह सकते हैं कि base is base hides the surface which which was painted, यानी बेस जो होता है किसी सतह को पूरी तरह से ढक देता है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे जो बेस होता है वो इसको स्क्रैच प्रूफ भी बनाता है। कई बार जनरली किसी पेंट सतह पर पेंट की गई है तो वो जल्दी उसको खुरचने में या चोट लगाना की कोशिश करेंगे तो वो उसको स्क्रैच से भी बचाता है, ठीक है ना। उसके बाद साथ ये पेंट जब इसके साथ ऊपर किया जाता है तो ये एक ऐसी झिल्ली बना देता है, उसके ऊपर एक ऐसी झिल्ली बना देता है जो जनरली क्रैक्स वगैरह हों वो भी ढकेंगे। अगर लकड़ी वगैरह का है तो एक्सपेंशन हो रहा है तो वो झिल्ली थोड़ी सी इलास्टिक होती है ताकि वो जल्दी फटे ना, क्रैक्स वगैरह विजिबल ना हो क्लियरली। इन सबको क्रिएट करता है कौन? बेस। लेकिन बेस अकेला काम नहीं कर सकता है। जब आप पेंट का डब्बा खरीदने जाते हैं मार्केट में तो ज़्यादातर पेंट लिक्विड फॉर्म में मिलता है। क्या आप उनको डायरेक्ट ले आकर के कर देते हैं ऐसे? नहीं, आप उसमें अलग से कुछ चीजें मिलाते हैं तब वो, नहीं तो उतना गाढ़ा रहता है तो उसको उसको लिक्विड फॉर्म में बनाए रखने के लिए, ठीक है ना, उनमें क्या रहता है, मार्केट से जब आप डब्बा खरीदते हैं तो बेस के साथ क्या मिला रहता है, व्हीकल। व्हीकल का मुख्य काम क्या होता है, ठीक है ना, it makes it it makes makes या it it retained retained it retains the liquid state liquid state, या इसकी तरल अवस्था को बनाए रखता है, ठीक है ना। या क्या करता है, पेंट को तरल अवस्था में बनाए रखता है। या इसको व्हीकल को ना कई बार हम लोग दूसरा नाम भी बोलते हैं, इस व्हीकल का, व्हीकल मतलब जो उसमें कोई ना कोई तेल होता है असल में, व्हीकल का दूसरा नाम हम लोग जानते हैं इसको कैरियर भी बोलते हैं, ठीक है ना। कैरियर का मुख्य काम क्या होता है, ये एक लिक्विड कोई ना कोई होगा और इस लिक्विड का, अच्छा मैं एक चीज नहीं बताया कि आधार के रूप में आप क्या प्रयोग कर सकते हैं। Mostly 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 metal oxides oxides are used. अच्छा, जब आप आलू गोभी की सब्जी बना रहे थे तो आपसे पूछेगा कोई किस चीज की सब्जी है, तो कह देना कि हल्दी नमक तेल की सब्जी है। कहेगा बड़े बेवकूफ हो आदमी यार, सब्जी किस चीज की है वो बताओ। तुम कहोगे आलू गोभी की सब्जी है, क्योंकि उसमें बेस मटेरियल आलू गोभी है। तो जब भी कोई पेंट तुमसे पूछे कौन सा पेंट है, तो बेस के नाम के आधार पे पेंट का नाम बताओगे। क्लियर है? बेस के नाम के आधार पे तुम पेंट का नाम बताते हो जनरली। जैसे यदि एल्यूमिनियम एज अ बेस है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का बेस डाला गया है, तो तुम बोलोगे एल्यूमिनियम पेंट है। यदि उसमें सीमेंट घोला गया है, सीमेंट, तो सीमेंट पेंट हो जाएगा। यदि उसके अंदर कोई भी जो बेस पदार्थ यूज किया गया है तो उसी के नाम के आधार पर पेंट का नाम रखा जाता है। मुझे लग रहा है बात आपको समझ में आ गई होगी। इट रिटेन्स द लिक्विड. अच्छा ये तो बेस के बारे में बात हो गया। अब इसमें बहुत सारे मेटल है, मैं इसके बारे में अब क्या बोलूं, व्हाइट लेड है, रेड लेड है, इसमें मैं क्या बोलूं, एलुमिना, एलुमिना, मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल आपके किताबों में ले, व्हाइट लेड, रेड लेड, ये कुछ नाम आप याद रखिएगा, ठीक है ना। अब जानते हो अगर मैं यही जेई पढ़ाता तो मैं आपको ये भी बताता कि कौन से का प्रयोग किस तरह के पेंट में किया जाएगा। मैंने लकड़ी पर जो पेंट करना है उस पेंट में देखने Diploma है, तुम अभी याद भी नहीं कर पाओगे और मेरे इसके पढ़ाने का कोई उद्देश्य होगा मैं, ठीक है। तुम्हारा ये जो चल रहा है क्लास वो ज्यादा ज्यादा दस पंद्रह लेक्चर चलेगा, और जेई में जब क्लास चलती है तो ये सब बहुत बेसिक बातें छोड़ देते हैं, उसके बाद जब पढ़ाते हैं तब कम से कम पच्चीस लेक्चर लगता है। तो अंतर थोड़ा सा वहीं से हो जाता है। इसमें डिटेलिंग तुमको नहीं करनी है, पेंट में डिफेक्ट्स क्या क्या होते हैं वो तुमको नहीं पढ़ना है, तुम्हारे सिलेबस में है ही नहीं। कहीं भी देखो पेंट में, कहीं भी पेंट के अंदर ना क्या क्या डिफेक्ट्स होते हैं, यानी जब पेंट करते हैं हम लोग कहीं फूल जाता है, कहीं क्रैक हो जाती है, छोड़ने लगता है, वो सब के बारे में इसमें कहीं जिक्र है नहीं। जैसे लकड़ी में तुमने डिफेक्ट पढ़ा था, defect and decay of timber, याद करो, लेकिन इसमें कहीं तुम्हारे पास नहीं है, लेकिन जेई में वो सब भी पढ़ना पड़ता है। तो मतलब यह है कि कुछ देखो जो पढ़ रहे हो ना, ये मत सोचना कि सर सर जो है मतलब जो पढ़ाऊंगा वो तो कंप्लीट रहेगा, लेकिन कुछ चीजें ही हैं जो मैं पढ़ाऊंगा ही नहीं। तुम जो पढ़े हो वो जेई में वो भी रहेगा, लेकिन तो इसीलिए हम लोग इंटीग्रेटेड Course लॉन्च करने कर चुके हैं उसका जेई का, ठीक है ना। जेई में क्या होता है, उस उस Course में तुम उसको ले लोगे तो तुम्हारे आगे के सारे सेमेस्टर की पूरी वीडियोज प्लस जेई की पूरी वीडियोज उस Course में तुमको मिल जाती हैं शुरू से ही। Course बहुत सस्ता है, ऐप पर आप देखेंगे ना बहुत सस्ते में वो Course आपको मिल जाएगा। जितना जैसे फीस वगैरह देंगे हर सेमेस्टर में सात सौ आठ सौ रुपये फीस, छः सौ रुपये फीस आपका लगता है इसमें, आपका फर्स्ट ईयर में नहीं लग रहा है। लेकिन उसको लेने से क्या होता है, शुरू से ही आप ट्रेंड हो जाते हैं। समय है तो तीन साल में ही पढ़ के खाली कर दीजिए ताकि नॉलेज भरपूर हो जाए। और तीन साल में तुम्हारे पास बहुत समय मिलेगा, जब निकलोगे तो समय नहीं मिलता है, उसमें बड़ा रस रहता है ज़िंदगी में। अभी भी नया है तो अभी मत लेना, जो फर्स्ट ईयर में है एडमिशन दे रहे हैं तो पहले अपने एग्जाम के बारे में सोचेंगे, ठीक है ना। तुमको सेकेंड ईयर से टाइम मिलने लगता है, पाँच पाँच महीने मिलता है, तीन महीने में अपना ये पढ़ लो, दो महीने में वो कर लो अपना, तो वो उस हिसाब से इंटीग्रेटेड Course है, उसमें सेमेस्टर और जेई दोनों चीज़ें आपको मिल जाती हैं, बड़े आराम से कर सकते हैं आप उसको, ठीक है। तो उसमें आपके सीनियर बहुत जुड़े हुए हैं, मैंने उसमें ऐसी बात नहीं है कि कोई नई चीज़ है, सीनियर आपके बहुत सारे पहले से उसके लाभ ले रहे हैं।
ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं इसका मुख्य काम क्या होता है, it retains the liquid state, माने ये इसको द्रवित अवस्था में बनाए रखता है और साथ साथ में इसको कैरियर भी बोलते हैं। कैरी मतलब कैरियर मतलब कैरी करने वाला, ये पेंट को बेस मटेरियल क्या करता है, एक कैरियर का काम करता है। हम्म। अब कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो व्हीकल के रूप में यूज की जाती हैं, मैं आपको नाम थोड़ा सा लिख देता हूं। एज ए व्हीकल आप प्रयोग कर सकते हैं लिनसीड ऑयल यानी अलसी का तेल, इसको बोलते हैं अलसी, अलसी आप सुने होंगे, अलसी का तेल पेंट के व्हीकल के रूप में यूज किया जाता है। या फिर आप पॉपी ऑयल यानी पोस्त का तेल, पॉपी ऑयल, या फिर आप नट ऑयल, नट ऑयल, इन सब का प्रयोग आप कर सकते हैं किसके रूप में, एज ए व्हीकल, ठीक है ना। पॉपी ऑयल, टंग ऑयल, यानी ये सब हिंदी नाम थोड़ा सा मुझे नहीं याद आ रहा है, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है ना। लिनसीड को अलसी बोलते हैं, इसको पोस्त का तेल बोलते हैं, टंग ऑयल को मुझे याद नहीं आ रहा है, और नट ऑयल को, ठीक है ना। इन दोनों का मुझे नाम नहीं याद आ रहा है हिंदी में, आप देख सकते हैं आपकी हिंदी के बुक में मिल जाएगा आपको सारा नाम हिंदी के बुक में, या फिर नोट्स में, नोट्स में भी मिल जाएगा। मैं नोट्स में लिखवाता हूँ चीजें तो उसमें मैं हिंदी के नाम भी मेंशन कराता हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये सब तेल है जो कहीं ना कहीं बेस को क्या करते हैं, घोल करके लिक्विड स्टेट में बनाए रखते हैं। और तेल जल्दी उड़ता नहीं है, मतलब जानते हो ना, पेंट ऐसे डब्बा बंद है ना तो जल्दी नहीं सूखेगा पेंट, उतना जल्दी नहीं सूखेगा। तो देखो ये है जो इसको बनाए रखेगा, ठीक है ना। अगर यही बात कर रहा हूं इनर्ट फिलर की, अच्छा एक चीज और, इनर्ट फिलर क्या है, इनको अक्रिय पूरक, यानी क्रियाशील नहीं है, अक्रिय है, अक्रिय पूरक है, उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है। अक्रिय का मतलब हुआ जो पेंट के अंदर कोई क्रिया नहीं करते हैं, ये करते हैं to increase the volume of paint. इनका मुख्य काम क्या है, to increase the volume of paint, volume of paint, paint के आयतन को बढ़ाने के लिए और कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए, reducing, reduce cost as well, cost as well, यानी ये साथ में कॉस्ट को कम करते हैं। जैसे मान लीजिए, जैसे तुमको घर में, हम बार बार ऐसी एग्जांपल दे रहे हैं जो तुम रिलेट कर पाओ। सब्जी बनाने गए, देख रहे हो आलू थोड़ा सा है, क्या करें आप, तो रखा यार सोयाबीन वोयाबीन रखा है, थोड़ा डाल दो, सब्जी बढ़ गई। हालांकि सोयाबीन का अपना एक टेस्ट होता है, लेकिन बेसिकली कुछ ऐसे पदार्थ, देखो बेस महंगा होता है, ठीक है ना, तो अच्छा वो नुकसान भी नहीं करेगा, तो हम लोग जानबूझ के कुछ ऐसे पदार्थ उसमें ऐड करते हैं जो पेंट से कोई क्रिया तो नहीं करेंगे लेकिन पेंट को बढ़ा देंगे, अक्रिय होंगे, इनर्ट बोलते हैं इनको। इनर्ट का मतलब होता है अक्रिय, जिनका कोई काम तो ना हो लेकिन वो पेंट के आयतन को बढ़ा दें। यानी अब एक लीटर खरीदने जाएंगे, पहले महंगा पड़ रहा था, अब क्या होगा, ये बढ़ा देंगे, एक लीटर पेंट रहेगा उसमें अक्रिय पूरक मिला देंगे तो बढ़ जाएगा। अक्रिय पूरक ज्यादा से ज्यादा 25 परसेंट, twenty five percent of base, उससे ज्यादा नहीं मिलाना चाहिए, ये भी एक खास बात है, आपको मैं ये भी बताते चल रहा हूँ, ठीक है ना। हालांकि ये सब Diploma के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। तो बेस, व्हीकल, इनर्ट फिलर, ये तीन चीजें आपने समझी पेंट के अंदर क्या क्या होता है। आ, इनर्ट फिलर के रूप में भी धातुओं के ऑक्साइड, ज्यादातर एल्युमिनियम का ऑक्साइड इसके रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। कलरिंग पिगमेंट, पेंट को कलर देते हैं। कलरिंग पिगमेंट क्या करेंगे, ये सब चीजें तुम मिला दिए, पेंट बन गया। कलरिंग पिगमेंट के बारे में यदि तुम पढ़ोगे, कलरिंग पिगमेंट यानी रंग वर्णक पिगमेंट, रंग वर्णक यानी रंग देने वाले वर्ण कौन कौन से हैं, कौन से, जैसे तुम ये बताओ कलर किससे बनता होगा। कलर कुछ नेचुरल कलर होते हैं, कुछ सिंथेटिक कलर होते हैं, ठीक है ना। तो कलर बनाने के लिए अलग अलग चीजों का प्रयोग अलग अलग कलर के लिए, जैसे लैंप ब्लैक यानी काजल जिसको बोलते हैं, लैंप ब्लैक काजल कहाँ से मिलता है, कोई चीज जब जलती है तो उसके धुएं को रोक करके काजल बनाया जाता है। तो लैंप ब्लैक का प्रयोग किया जाता है किसके लिए, काला रंग का पेंट बनाने के लिए, ब्लैक कलर के लिए, काला रंग, नाम ऐसे क्लियर हो जाएगा। इसके साथ प्रूशियन ब्लू, प्रूशियन ब्लू किसके लिए प्रयोग किया जाता होगा, ब्लू कलर के लिए। इसी तरीके से यदि आप बात करें येलो ऑकर, तो ये इसको बोलते हैं राम पीली मिट्टी। येलो ऑकर का मतलब पीली मिट्टी इसको बोलते हैं, पीली मिट्टी। ये किस पीली मिट्टी का प्रयोग किस लिए किया जाता है, कौन से रंग के लिए बताइए, ऑब्वियसली किसके लिए, पीले रंग के लिए। यानी पेंट में अलग अलग रंगों के लिए अलग अलग पदार्थ मिलाए जाते हैं। क्रोमियम, क्रोमियम, क्रोमियम हरे रंग के लिए, हरे रंग के लिए, यानी अलग अलग तरह के चीजों को मिलाया गया पेंट में। लैम्प ब्लैक मिलाया तो ब्लैक कलर का पेंट बना, प्रूशियन ब्लू, येलो, आ कुछ बेस पेंट मिल गया ना, चार पांच कलर बन गया। उसके बाद उन्हीं को मिला मिला के नए कलर बन, मालूम है ना, मूल रंग कम ही होते हैं, बाकी रंग उन्हीं रंगों से बनते हैं। तुम आजकल दुकानों पे पेंट खरीदने जाओ ना, तो पूछोगे कौन सा पेंट चाहिए, तुम कहोगे ये वाला रंग, कई रंग रहेंगे, ये वाला रंग, वो जाएगा दो तो पेंट लेके मिला के आपको दे देगा, लीजिए बन गया रंग। यानी रंगों को मिला करके आपका क्या है, पेंट का तैयारी हो रहा है बनाने का, ठीक है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूं, मेरा मतलब क्या था इसका कहने का, ठीक है, मैंने इसका कलरिंग पिगमेंट का मतलब क्या था, ठीक है। अब आइए हम लोग बात करते हैं ड्रायर का। देखो पेंट के अंदर ना जो ड्रायर होते हैं वो कुछ इसमें मिलाया जाता है एक पदार्थ। ड्रायर के रूप में भी कई चीजें, जैसे कलरिंग पिगमेंट के रूप में कई चीज मिलाया है, व्हीकल के रूप में कई चीजें मिलाया है। तो ड्रायर के रूप में ना एक चीज आती है मुर्दा पंख, मुर्दा पंख जिसको बोलते हैं लिथार्ज। ये फेमस है, फेमस ड्रायर है। कहेंगे सर होता क्या, पहले तो ये बता दीजिए। लिथार्ज जानते हो ये क्या होता है?
पेंट कर दिए, एक घंटे बाद छू रहे हैं, गीला है, गीला है। पेंट जल्दी सूखे, पेंट जल्दी सूखे, इसके लिए उसके अंदर ड्रायर मिला दिया जाता है और ये पेंट को जल्दी ही क्या करता है, सुखा देता है। यानी पेंट को जल्दी सूखने के लिए उसमें जो पदार्थ मिलाए जाते हैं उनको बोलते हैं ड्रायर। ड्रायर के रूप में सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाला पदार्थ है लिथार, यानी मुर्दा पंख इसको बोलते हैं। मुर्गा पंख मत समझना, नॉट चिकन, इट्स मुर्दा, डेड। अब नाम क्यों ऐसा है I don't know, even I don't know कि मुर्दा पंख नाम हिंदी में क्यों है। याद अजीब सा था तो हिंदी याद हो गई। लिथार इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। ये ड्रायर के रूप में। फिर ये सबसे मिला के पेंट बन गया। एक पेंट आएगा, उसमें बेस होगा, उसमें व्हीकल होगा, उसमें कलर होंगे, उसमें कुछ ना कुछ इनर्ट फिलर होंगे, उसमें ड्रायर होगा। घर ले आए और ले आके जब करने जा रहे हैं तो इतना गाढ़ा है कि ब्रश चल ही नहीं पा रहा है, ठीक। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो पेंट में कुछ अलग से एक तेल, जैसे सुने होंगे तारपीन का तेल, टर्पेंटाइन ऑयल, वो थीनर होता है, पेंट को थीन करने का काम आप करता है। तो थीनर वो पदार्थ होते हैं जो पेंट में मिला करके उसकी आच्छादन क्षमता यानी कवरिंग कैपेसिटी, पहले पेंट इतना गाढ़ा था इतना ही एरिया पे होता, थोड़ा टारपीन मिला दो ज्यादा घेरेगा, यानी ज्यादा एरिया कवर करने के लिए कवरिंग कैपेसिटी को, किसको, आच्छादन क्षमता यानी कवरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। क्या बताइए, कवरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं टर्पेंट, कई सारे हैं इसमें भी, टर्पेंटाइन ऑयल, टर्पेंटाइन ऑयल, या फिर आपका इसमें स्प्रिट का भी प्रयोग किया जा सकता है, या फिर स्प्रिट थोड़ा महंगा पड़ जाएगा, केरोसिन, मिट्टी के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं आप, ठीक है ना। These are the oils that are used as vehicle और सॉरी थिनर और सॉल्वेंट इन द पेंट. ये एडिशनल है ना, लास्ट में ये किए जाते होंगे पेंट में, जब करने का टाइम आता होगा तब मिलाए जाते होंगे। तो किसी पेंट के इतने क्या है बेसिक इंग्रेडिएंट हैं जो उसके अंदर होते हैं और उनका मुख्य काम क्या क्या है, आप इनको ध्यान से देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए कि क्या क्या उनका मुख्य काम है। क्लियर है पूरी बात यहाँ पे, ठीक है ना, ये पूरी बात क्लियर है। देखिए नोट्स वगैरह जो है वो एप्लीकेशन पर जा रही है, आप वहां पे देख करके डाउनलोड कर सकते हैं और अपने दोस्तों को क्लास के बारे में बता सकते हैं कि क्लास कैसी लग रही है आपको, ठीक है। तो उससे क्या हमें मोटिवेशन मिलेगा। बाकी आप हमारे साथ आगे जुड़े रहेंगे तो थोड़े से पैसे में बहुत सारी जानकारी मिलती है आपको। आप कहोगे सर पैसे क्यों ले रहे हैं, यूट्यूब तो आपको पैसे देता ही है। तो जो लोग अधूरे जानकार हैं वो जान लें कि यूट्यूब हम लोग को उतने पैसे नहीं देता है कि एक महीने में हम लोग का खाने का भी खर्चा निकल जाए, ठीक है ना। तो ये सब जितना लाइट से ये सब खर्च होता है वो सब थोड़े पैसे हमें लेने पड़ते हैं ताकि हम लोग इसको सुचारू रूप से कर पाए काम को, ठीक है। हाँ, और जो आप जानते हैं कि चैनल हमारे नाम, मतलब मेरा चैनल है, मैं अश्विनी शर्मा, तो मेरा जैसा कुछ नहीं है, हम सबका चैनल है, हम लोग का है, तो बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े होते हैं इनडायरेक्ट या डायरेक्ट रूप से जो काम कर रहे होते हैं, उनको भी मुझे पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो थोड़े पैसे बाद में इसलिए लिए जाते हैं, बाकी ऐसा नहीं है कि हाँ, केवल पैसे के लिए ही काम हो रहा है, दोनों बहुत कम फीस बहुत ज़्यादा चीज़ें, ठीक है ना। तो ये आपका था इसके बारे में। अगर आप ये समझ गए तो अब टाइप्स समझने में तो एक चीज़ समझ में आ ही गया होगा कि सर जो नाम है ना उसमें वो चीज़ खास रूप से है, ठीक है ना। कुछ नाम अजीब लगेंगे आपको, बट कोई बात नहीं, परेशान मत होइएगा। ऐसा जरूरी नहीं है कि बेस के नाम पे हो, लेकिन कुछ ज्यादातर पेंट के नाम उनके बेस के नाम पे ही होते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले आपने बोला ऑयल पेंट क्या होता है सर। जितने भी जितने भी पेंट में, ठीक है ना, ये जो ऑर्डिनरी पेंट होता है ना, जितना भी जनरली जो आप यूज करते हैं वो सब ऑयल पेंट होते हैं, ठीक है ना। उसमें मुख्य रूप से उसमें मुख्य रूप से ऑयल पेंट में खास बात क्या होती है कि इसमें व्हीकल के रूप में लिनसीड ऑयल का प्रयोग किया जाता है या नट ऑयल या पॉपी ऑयल का यूज किया जाता है, ठीक है। तो एक सेकेंड, तो जितने भी ऑयल बेस्ड, जैसे कई बार क्या होता है आप कहेंगे सीमेंट, सीमेंट में पानी घोल करके एज ए पेंट उसको यूज करें यदि हम लोग, तो उसको सीमेंट पेंट बोलेंगे। इसी तरीके से यदि हम लोग वाटर पेंट यानी डिस्टेम्पर की बात करें तो एक तरीके का क्या है, वाटर पेंट है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ व्हीकल भी हो सकते हैं। Oil paints are the paints which are usually used in our daily life. जो जनरली पेंट हम लोग यूज करते हैं ना, ये घर मकान दीवार करने के लिए, वो सब कैसे होते हैं, ऑयल पेंट होते हैं, ठीक है। उसी तरीके से वाटर पेंट क्या होता है, यानी जनरली इसको हम लोग कह सकते हैं कि यही डिस्टेम्पर है। डिस्टेम्पर को ही एक तरीके से आप वाटर पेंट कह सकते हैं। वाटर पेंट बड़े कमजोर होते हैं, ये काफी मजबूत पेंट है ऑयल पेंट जनरली आप करते हैं। डिस्टेम्पर हल्का होता है, कभी भी बाहरी दीवारों पर डिस्टेम्पर को नहीं किया जाता है। माने आपका जहां पर धूप धूल बारिश हो रही हो, डिस्टेम्पर वहां पे बर्दाश्त नहीं कर पाएगा उस चीज को, ठीक है ना। तो क्लियर बात मैं ये कहूं कि ऑयल पेंट जो होते हैं रिलेटिवली महंगे भी होते हैं, मजबूत भी होते हैं। ऑन द अदर हैंड जो वाटर बेस्ड पेंट होते हैं वो उतने मजबूत नहीं होंगे, वेदर रेजिस्टिंग क्वालिटी उनकी उतनी अच्छी नहीं होगी। इस बेस पर वाटर पेंट थोड़े सस्ते भी होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग सीमेंट पेंट की। Cement is used as a base material, यानी इसमें ओपीसी सीमेंट का प्रयोग बेस मटेरियल के रूप में किया जाता है। बिटुमिनस पेंट, बिटुमिन एक पदार्थ है, कभी सड़कों पर आप देखे होंगे ना, डामर का नाम सुने होंगे, हालांकि वो बिटुमिन नहीं होता है, बिटुमिन जैसा होता है। बिटुमिन एक पेट्रोलियम का वेस्ट प्रोडक्ट है, एक तरीके से कह सकते हैं bitumen is the last waste product of petroleum. Petroleum का कचरा होता है बिटुमिन, अभी पढ़ाऊंगा मिसलेनियस प्रोडक्ट में इनका नाम मैं लूंगा आगे वाले चैप्टर में। बट यदि उसका प्रयोग, जानते हैं कई बार बहुत सस्ते पेंट आते हैं, चालीस रुपए में डब्बा मिल गया आपको, ले जाके उसको जो खराब जगह है, जैसे कि आप कह सकते हैं आ, कोई लकड़ी का खंभा वंबा है और उस पर जाके कर दिए कि वो दीमक उमक न लगे उसमें, मतलब ऐसी जगहों पे जिनका अपीयरेंस सुधारने का हमारा कोई मोटो ना हो, उन जगहों पे बिटुमिनस का पेंट कर सकते हैं। उसी तरह एस्बेस्टस पेंट क्या है, जब किसी चीज को आग लगने की संभावना ज्यादा हो तो एस्बेस्टस एक पदार्थ है। एस्बेस्टस के बारे में भी बिटुमिन के साथ ही में बात करेंगे उस चैप्टर में। एस्बेस्टस असल में जो मिनरल्स होते हैं, खनिज होते हैं, उन्हीं का रेशों से बनता है। एस्बेस्टस का मुख्य बात होता है कि ये जनरली फायर रेजिस्टेंस होता है, इसके अंदर फायर रेजिस्टेंस इसके अंदर होता है, ठीक है ना। तो एस्बेस्टस का मुख्य गुण है फायर रेजिस्टेंस। इसी तरीके से जहां भी अग्नि रोधकता की बात हो वहां पर हम लोग एस्बेस्टस का यूज कर सकते हैं। What is plastic paint then? Plastic का fine powder, fine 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 powder of plastic, fine powder of plastic का प्रयोग, इसको आसानी से धोया जा सकता है। यानी प्लास्टिक पेंट को धोना, साफ करना, वापस से अपनी चमक ये बरकरार रखता है। ये सब क्या होता है, अपनी चमक जल्दी खोते हैं, लेकिन यहीं पर प्लास्टिक का पेंट अपनी चमक जल्दी खोता नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से एल्युमिनियम पेंट में बेस मटेरियल किसका होगा, एल्यूमिनियम का होगा। ऐसी जगहों पर, ऐसी जगहों पर जहां पर अम्ल क्षार का प्रभाव ज्यादा पड़ता हो, यानी एक तरीके से खतरनाक स्थिति हो, सिचुएशन हो ना, उस जगहों पर इनका प्रयोग। मैंने इसके बारे में एक चीज जान लें, ये कोरोजन से बचाता है। ये स्टील वगैरह पर जानबूझ के किया जाता है ताकि क्या हो जाता है, ये पहली बात कि जल्दी सूखता है, क्विक ड्राइंग इसके अंदर होती है, ठीक है ना। उसके बाद इसके अंदर खास बात होती है, ये कोरोजन से बचाता है, ठीक है ना। आयरन और स्टील को पर अगर करा जाए तो कोरोजन से बचाता है, ठीक है ना। वेदर रेजिस्टिंग क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। वेदर रेजिस्टिंग बार बार बोल रहा हूं, मौसम का जो कुप्रभाव है उसको आसानी से झेल लेता है, ठीक है ना। इसका थोड़ा सा शाइनी होता है, चमकीला होता है। जैसे अगर येलो है तो चमकेगा, रेड है तो चमकेगा। कलर एक चीज होती है, शाइनिंग दूसरी चीज होती है, ठीक है ना। तो आप कई लोग गोरे होते हैं तभी डल होते हैं, और कई लोग सांवले भी हैं फिर भी चमक रहे हैं, that is different thing. Shining होती है इसके अंदर, ठीक है ना। अपीयरेंस अच्छा होता है किसके अंदर, एल्यूमिनियम पेंट्स के अंदर। इसके साथ साथ वो ये जो हीट और इलेक्ट्रिसिटी है ना, उसका कंडक्टर नहीं है। जैसे किसी चीज में करंट आ रहा है, लेकिन अगर पेंट किया गया तो करंट आने की संभावना घट जाएगी उसमें, तो इस चीज का रेजिस्टेंस है। हीट और इलेक्ट्रिसिटी का भी अच्छा रेजिस्टेंस करता है। साथ साथ में यदि हम लोग बात करें ल्यूमिनस पेंट की, ल्यूमिनस पेंट क्या होता है? ल्यूमिनस का मतलब होता है चमकने वाली कोई चीज, ल्यूमिनस यानी जिसके अंदर तीव्रता हो, ठीक है ना। इसके अंदर मुख्य रूप से पेंट में कैल्शियम सल्फाइड होता है, ठीक है ना। मतलब इसमें मुख्य रूप से क्या होता है, calcium calcium sulphide, calcium sulphide होता है, जो इसमें ना अंदर एक तरीके से देखो एक चीज होता है चमकना, एक होता है चमकेगा। देखो चमकने का मतलब होता है, Physics में पढ़े होगे, लाइट पड़ती है तो कोई चीज चमका, आ कोई चीज खुद ही चमक रहा है बिना लाइट के, that is luminous paint. Luminous paint के अंदर अपने आप से वो गुण होता है क्या, ये पावर कट जाए, सोर्स अगर हट जाए, लाइट इस पर नहीं भी पड़े तब भी क्या होता है, ये रेडियम की तरह चमकते हैं, ठीक है ना।
जैसे घड़ियों में देखें रात में कुछ घड़ियां चमकती थी पहले, या टॉर्च आती थी तो वो चमकती थी, तो उस टाइप का ये अपने अंदर से साइन जनरेट करता है। ऐसे पेंट को कहते हैं लुमिनस पेंट। अब बताइए इसका यूज कहाँ होगा? यदि रात में अंधेरे में कोई सड़क है और उस पर कोई इंफॉर्मेशन देनी है तो या तो लाइट जलाइए या तो इसी से लिख दीजिए। तो ऐसे पेंट जहां पे किसी चीज को अंधेरे में भी चमकाने की जरूरत हो उस जगह पर लुमिनस पेंट। सेलुलोज पेंट क्या होते हैं? सबसे महंगे पेंट की श्रेणी में आते हैं सेलुलोज पेंट। सेलुलो, सेलुलोज पेंट क्या है? सबसे महंगे पेंट की श्रेणी में आते हैं, मतलब डिफरेंट होते हैं ऑर्डिनरी पेंट से। इनका जो ऑयल पेंट जो होते हैं ना, नॉर्मल ऑयल पेंट, उनसे ना एक अलग, जैसे जनरली ऑयल पेंट्स में क्या होता है, ऑयल पेंट्स कैसे सूखते होंगे, ठीक है ना। ऑयल पेंट्स में होता क्या है कि ऑर्डिनरी पेंट में ये कैसे, जैसे कर दिए सूख के कड़ा हो रहा है, कैसे हो रहा है? क्योंकि ना ये ऑक्सीजन से क्रिया करता है, ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सीडेशन होता है। कहेंगे सर ये सब क्या पढ़ा रहे हैं, मैं बता दे रहा हूं। ऑक्सीजन से क्रिया करके इसका ऑक्सीडेशन होता है और इसकी वजह से क्या होता है, ये सूखता है। लेकिन सेलुलोज पेंट ना ऑक्सीडेशन से नहीं सूखते हैं, इसके अंदर जो सॉल्वेंट होता है ना वो इवेपोरेट हो जाता है, और इसके अंदर जो भी सॉल्वेंट मिलाया गया रहता है वो इवेपोरेट होता है, इसकी वजह से ना इसका क्षय नहीं होता है, ये एज इट इज जाके चिपक जाता है। मतलब जैसे हम किसी चीज पे किए हैं, ऑक्सीडेशन से चीजें खराब होती हैं। मैं आपको जनरली एक चीज बता दूं, ऑक्सीडेशन के बिना यदि कोई पेंट क्या हो रहा है, थिनर के या फिर सॉल्वेंट के इवेपोरेशन से वो सूख रहा है, तो वो पेंट अपनी चमक और गुणवत्ता जल्दी नहीं खोएगा। महंगा होता है सबसे, ये कह सकते हैं। हवाई जहाज है या महंगी कारें हैं, लग्जरी कारें हैं, उन पर कौन सा पेंट किया जाता है? सेलुलोज पेंट। इमल्सन क्या होता है, इमल्सन पेंट क्या होता है? इमल्सन का देखिए जनरली जान ले हम लोग, इसमें इसमें बाइंडिंग मटेरियल मिलाए जाते हैं कुछ, जैसे पॉलीविनाइल एसीटेट वगैरह मिला करके इमल्सन बनाया जाता है, ठीक है ना। इस पेंट में एक खास बात होती है, <clears throat> इसमें कोई महक, जैसे पेंट में अपनी एक गंध होती है, ठीक है ना, इसमें कोई भी महक नहीं होती, यानी ऑर्डर फ्री होता है ये, ऑर्डर फ्री, और साथ साथ में क्षार वगैरह का प्रभाव इसके ऊपर बहुत कम पड़ता है, यानी एल्कलाइज का इफेक्ट इसके ऊपर काफी कम पड़ता है, ठीक है। उसके साथ साथ ये मैंने दो चीजें, ऑर्डर फ्री और एल्कलाई रेजिस्टेंस, ये दो चीजें इसके अंदर क्या होती हैं, खास होती हैं। इनेमल क्या होता है, इनेमल पेंट के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो इसके अंदर खास बात क्या होती है, देखिए सबके बारे में ढेर ढेर सारा आप लिख सकते हैं, लेकिन हम इसके अंदर खास बात, not affected by hot and cold water, steam, acid, यानी ये मुख्य रूप से झेल सकता है हॉट और जो कोल्ड वेदर है, पानी इस पर ठंडा गर्म गिरता हो या कहीं से कोई अम्ल या क्षार का प्रभाव हो, तो बहुत अच्छा रेजिस्टेंस इसका इस मामले में होता है, ठीक है ना। और लास्ट है आपका सिंथेटिक रबर। रबर जानते हैं नेचुरल भी होता है और कुछ मैनमेड यानी सिंथेटिक भी होता है जिसको बनाया जाता है। ऐसे रबर को फाइन पीस करके यदि पेंट के रूप में यूज किया जाए तो जानते हैं ना, कपड़े पर रबर का पेंट भी होता है, कपड़े वगैरह पर कर देते हैं लोग, तो रबर बेस के रूप में यूज किया जाता है। और भी पेंट हो सकते हैं दोस्त, मैंने इतने पेंट्स के बारे में बताया था और आपसे इतने से ज्यादा का नाम कभी भी नहीं पूछेगा, बेफिक्र रहिए, बिंदास रहिए, इतने से ज्यादा का नाम आपसे कभी नहीं पूछेगा, ठीक है ना। अब हम लोग मोटा मोटा देख चुके हैं क्या क्या, थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं क्या क्या देख चुके हैं। चलिए अब एक बार एक बार नजर डालते हैं कि हमने क्या क्या देख लिया, ठीक है ना। अब हमने देखिए, अब ध्यान से देखेंगे तो हमने क्या क्या देख लिया, introduction, purpose and usages, types भी सीमेंट के, इंग्रेडिएंट्स भी। अब पढ़ना है प्रॉपर्टीज और ये यूजेज ऑफ ऑयल पेंट। तो ऑयल पेंट पढ़ाया तो नहीं बताया कि घर मकान में यूज करेंगे। वाटर पेंट यानी डिस्टेम्पर्स बाहरी दीवारों पर छोड़ के नहीं अंदर कर सकते हैं। सीमेंट पेंट वैसी जगहों पर जहां पर कंक्रीट, जैसे कभी किसी का घर मकान देखे होंगे गिट्टी वगैरह ऐसे धंसा करके रंग बिरंगा कंक्रीट दिख रहा है, तो उन जगहों पर आप सीमेंट के पेंट का यानी सीमेंट पेंट का प्रयोग किसके वजह से कर सकते हैं, इसको कलर्ड सीमेंट भी बोलते हैं। आप याद है कल सीमेंट में कलर्ड सीमेंट भी पढ़े थे, असल में वो सीमेंट पेंट ही था। तो इसका प्रयोग आप संरचनाओं में डेकोरेशन या फिर ऑर्नामेंटल पॉइंट से सजावटी कामों में कर सकते हैं। अब ये पूरा पॉइंट हमारा क्लियर हो चुका है, ये पूरा पॉइंट क्लियर हो चुका है। अब हमें पढ़ना है covering capacity of various paint, paint की कवरिंग कैपेसिटी हालांकि छोटा सा है, मेन अब बचा है type, properties and usage of, और एक चीज यहां पे बचा है पेंट की प्रॉपर्टी, ठीक है ना। तो अब हम लोग यहां पर बात करेंगे इसकी, पहले हम लोग बात कर लें कवरिंग कैपेसिटी की, ठीक है ना। Covering capacity, covering capacity of paint, paint की कवरिंग कैपेसिटी क्या होगी, ठीक है ना। पेंट की कवरिंग कैपेसिटी क्या होगी जान लीजिए। ज्यादातर जो पेंट होते हैं ना, ज्यादातर पेंट, मैं अलग अलग पेंट का नहीं लिखूंगा, पेंट की कवरिंग कैपेसिटी पेंट वाइज बदलती भी है और ये इस पर भी निर्भर करती है कि आप कवरिंग कैपेसिटी मतलब जानते हो कितना एरिया कवर करेगा। पेंट की कवरिंग कैपेसिटी पेंट वाइज भी बदलती है, साथ साथ यदि हम लोग बात करें तो ये इस पर भी निर्भर करती है कि आप कितने कोट कर रहे हैं, माने एक ही एक कोट हुआ सूखा फिर दूसरा कोट, कोट वाइज भी पेंटिंग होती है, oil paint generally coat wise होता है, ठीक है। तो उस केस में मैं आपको बता दूं कवरिंग कैपेसिटी का कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, लेकिन लगभग एक गैलन पेंट, गैलन में पेंट को भी काउंट करते हैं, लीटर में भी गैलन में भी, तो 400 स्क्वायर फीट का एरिया, स्क्वायर फीट का एरिया एक गैलन पेंट पर गैलन, गैलन का मतलब एक गैलन यदि पेंट लेंगे हम लोग तो लगभग कितना 400 स्क्वायर फीट का एरिया आराम से कवर कर सकता था, कर सकता है, ठीक है ना। कवरिंग कैपेसिटी के बारे में।
अब हम लोग बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ पेंट के बारे में। क्या है ये properties of paint? Properties of paint, properties of paint क्या है? किसी पेंट के अंदर क्या क्या गुण होने चाहिए, मैं गुणों को पढ़ूंगा आप समझेंगे, ठीक है ना। किसी भी पेंट को सस्ता होना चाहिए, ठीक है ना, और इसके मतलब ये कहना चाहिए कि पहली बात कि पेंट को सस्ता कम से कम में उपलब्ध हो और अच्छी क्वालिटी का हो, ये तो हर किसी चीज के अंदर हम चाहते हैं प्रॉपर्टी। कुछ चीजें प्रॉपर्टी सस्ता हो, आसानी से उपलब्ध हो, ये सब किसी भी चीज की प्रॉपर्टी पूछे बक देना। दूसरा, ये आसानी से सूखने वाला होना चाहिए और आ, मतलब सूखने के लिए आसानी से मतलब बहुत जल्दी सूखेगा तब भी गड़बड़ है तो फट जाएगा फिर, मतलब यह निश्चित समय पर सूख जाना चाहिए। उसके बाद यह अच्छे तरीके से आ, मौसम के प्रभाव से लड़ सके, साथ साथ में इसका कलर जल्दी ना उड़े, लंबे समय तक बना रहे। जितना तुम जानते हो सब लिख देना, बात समझ रहे हैं। इसका सतह सुंदर रहे, मतलब पेंट की सतह कैसा रहे, सुंदर रहे, इसको लगाने में ज्यादा कठिनाई ना हो। ये सब एक पेंट की क्या है, प्रॉपर्टीज है। तुम जितना सब जानते हो ना, इसके अंदर स्प्रेडिंग पावर अच्छी हो, फैलता आसानी से हो, इसके साथ साथ इस ये मौसम से जल्दी नुकसान ना, मौसम के प्रभाव में जल्दी खराब ना हो। उसके बाद आपका आता है कि ये सूखने के बाद एक हार्ड सरफेस क्रिएट कर दे और इकोनॉमिकल हो, और उसके बाद प्लीजिंग अपीयरेंस हो। There are a lot of things, तमाम चीजें जो भी तुम पेंट के अंदर जानते हो कि अच्छा गुण होगा वो सब पेंट की प्रॉपर्टी में आ जाएगा। इसको लिखना तुमको आना चाहिए, ये माइनर टॉपिक नहीं है, अब मैं एक एक चीज लिखूं, जो बोल रहा हूं उसको लिखना है तुमको, ठीक है ना। तो ये पेंट यहां से फिनिश होता है। अब बचता है हम लोग का एक टॉपिक छोटा सा, जिसको हम लोग बोलते हैं वार्निश। वार्निश हिंदी में भी वार्निश। असल में ये क्या है मैं बता दूं तो ये होता है पारदर्शी पेंट, ज्यादातर पारदर्शी पेंट इसको बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये ज्यादातर कहाँ प्रयोग होता है, लकड़ी वगैरह पे किया जाता है, ठीक है ना। ये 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 ज्यादातर किससे बनते हैं, किसी भी रेजिन पदार्थ को, रेजिनी पदार्थ को, रेजिन पदार्थ का मतलब क्या होता है जानते हैं, रेजिन्स को लेकर के, जैसे पेड़ पौधों की छाल उखाड़ोगे तो उसमें से एक चिपचिपा पदार्थ निकलता है, उसको रेजिन बोलते हैं। अलग अलग पेड़ों से वो अलग अलग निकलता है। तो रेजिन और प्लस कोई भी रेजिनी पदार्थ जो चिपचिपा ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट मतलब समझते हो ना, पारदर्शी, कोई रेजिन लेंगे जो पारदर्शी होगा और उसके साथ में, ठीक है ना, वो रेजिन का और साथ में एल्कोहल या फिर टर्पेंटाइन या कोई ऑयल, मतलब कोई ना कोई इसके थिनर या इसको कह सकते हैं सॉल्वेंट के रूप में।
सॉल्वेंट के रूप में, यानी रेजिन और प्लस सॉल्वेंट मिलके बना देते हैं क्या, वार्निश। इसके साथ में आप थोड़ा सा ड्रायर मिला देंगे, थोड़ा सा इसके अंदर आप क्या मिला देंगे, ड्रायर, तो ये वार्निश जल्दी क्या हो जाएगी, सूख जाएगी। बस इसमें कोई कलर नहीं होगा, कोई अक्रिय पूरक नहीं होगा, कोई और भी ऐसी चीज नहीं होगी जो इसके अंदर मिलाई जाए। इसमें केवल एक सॉल्वेंट, एक रेजिन पदार्थ और ड्रायर। अब रेजिन पदार्थ के रूप में आप क्या क्या चीजें प्रयोग कर सकते हैं। देखिए रेजिन का मतलब पेड़ के छाल से जो अंदर से निकला हुआ ट्रांसपेरेंट चिपचिपा सा पदार्थ है उसको बोलते हैं रेजिन। और रेजिन को किसी न किसी सॉल्वेंट में, देखिए अलग अलग रेजिन अलग अलग सॉल्वेंट के लिए सूटेबल होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कुछ हमने यहाँ पर लिखे हैं किसके सॉल्वेंट के नाम, और देखिए और वार्निश का नाम, name of the varnish, name of the varnish, varnish is generally is generally generally based on its solvent, based on its solvent. यानी पेंट का नाम तो इसके बेस पर रखा जाएगा, लेकिन वार्निश का नाम इसके सॉल्वेंट, जैसे स्प्रिट वार्निश, ऑयल वार्निश। तो वार्निश का नाम उस स्प्रिट में घोला गया है तो स्प्रिट वार्निश, और ऑयल में घोला गया तो ऑयल वार्निश, इस टाइप से वार्निश का नाम रखा जाता है। तो हम लोग कुछ सॉल्वेंट यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है ना, कुछ सॉल्वेंट ले लेते हैं, साथ में यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं कुछ रेजिन्स मटेरियल, कि कौन से रेजिन्स के साथ कौन सा सॉल्वेंट ठीक रहेगा, उस आधार पे हम लोग एक टेबल बना लेते हैं। सॉल्वेंट के रूप में यदि आपके पास बॉइल्ड लिनसीड ऑयल है, यानी उबला हुआ अलसी का तेल, बॉइल्ड लिनसीड ऑयल यानी उबला हुआ उबला हुआ अलसी का तेल यदि आपके पास है, तो इसमें आप रेजिन बहुत सारे होते हैं, लेकिन अंबर और कोपल, अंबर भी एक तरह का रेजिन है और साथ में कोपल, इन दोनों का प्रयोग आप कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ यदि आपका स्प्रिट है या वाइन है, अल्कोहल जिसको बोलते हैं, स्प्रिट या फिर वाइन हो या अल्कोहल हो कोई, तो उसके साथ लैक और सेलैक, लैक और दूसरा सिलैक, ये दोनों क्या है, ये दोनों भी क्या है, रेजिन पदार्थ है। तीसरा, यदि आपके पास घोलक के रूप में तारपीन का तेल यानी टर्पेंटाइन ऑयल हो, टर्पेंटाइन जिसका यूज हम लोग पेंट में किए थे सॉल्वेंट के रूप में, उसमें थिनर के रूप में, टर्पेंटाइन ऑयल हो, तो उसके लिए जो रेजिनी पदार्थ सूटेबल होगा वो गम यानी गोंद, कहीं किसी पेड़ का गोंद मिल जाए या फिर डामर हो जाए, ठीक है ना, डामर, तो जनरली आप क्या हो जाएगा, गम मिल जाए यानी कोई गोंद मिल जाए या फिर कोई मैस्टिक चीज हो या कोई डैमर हो, तो इसका प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आप चौथे नंबर पे यदि आपके पास नेफ्था हो, बेंजीन या नेफ्था हो, ठीक है ना, नेफ्था का घोल हो, तो आप उसके लिए यानी इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। ये कोई भी सस्ता चीप, कोई भी चीप रेजिन यूज कर सकते हैं, यानी ये अच्छा नहीं। सबसे अच्छी वार्निश कौन सी होगी? ऑयल वार्निश। सबसे अच्छी वार्निश पूछा जाए कौन होगा तो आप क्या जवाब देंगे? ऑयल वार्निश, जिसमें अंबर और कोपल का यूज किया जाता है। लकड़ियों पर इस तरह की वार्निश यदि कर दी जाए तो एक नंबर के जबरदस्त क्वालिटी की क्या आती है आपका, आ, खिलता है इसके साथ में। तो आप एक इसके अंदर क्या क्या होता है आप समझ चुके होंगे। रेजिनी पदार्थ होते हैं, मैंने जो बताया उसको ध्यान रखिएगा। वार्निश में रेजिन पदार्थ होता है, कोई न कोई ड्राइंग करने के लिए होता है, एक थिनर होता है। बात समझ रहे ना, ये सब चीजें होते हैं। यदि हम लोग बात करें कि वार्निश कितने टाइप की होती है, टाइप ऑफ वार्निश का बात करें यदि हम लोग टाइप्स, तो नाम मैं लिखूंगा और हल्का हल्का बताता चलूंगा आपको इनके बारे में। ऑयल वार्निश, ऑयल वार्निश, दूसरा आपका स्पिरिट वार्निश। इनमें समझ जाइएगा, ऑयल में गोला गया तो ऑयल वार्निश, स्पिरिट वार्निश। अब अगर मैं थोड़ा और जानूं ना, थोड़ा सा और डिटेल में यदि जाने लगूं, ऑयल वार्निश और स्पिरिट वार्निश के बाद थोड़ा सा मैं आपको देखिए एक स्पार वार्निश भी होता है, ठीक है ना। स्पार जो है ना, जो जहाजों के स्पार होते हैं उनके लिए यूज किया जाता है। ये सब जेई के टॉपिक है, मैं नहीं बोलूंगा अभी, आप बस यही तीन जानिए। आपकी किताबों में हो सकता है ना भी मिले इसके ऊपर होने को। देखो अभी oil varnish, spirit varnish, water varnish, उसके बाद एस्फाल्ट की वार्निश, उसके बाद फ्लैट वार्निश, उसके बाद स्पार वार्निश, बहुत सारी है, लेकिन तुम्हें इतना ही जानना है, ठीक है ना। तो ये थे पूरा वार्निश का। और एक अच्छे वार्निश का क्या गुण है बताइए। अगर मैं पूछूं कि एक अच्छे वार्निश के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, लक्षण क्या है एक अच्छे वार्निश के, तो तुम क्या बताओगे? गुण क्या क्या है एक अच्छे वार्निश के? तो एक अच्छे वार्निश के अंदर क्या होना चाहिए, इसके द्वारा जो झिल्ली बनाई गई हो वो हार्ड हो, ड्यूरेबल हो और पारदर्शी हो। इसका दूसरा, इसकी सतह चमकदार हो। तीसरा, ये समय के साथ तापमान पाके ज्यादा सिकुड़े और फैले ना। और चौथा, ये आसानी से समय के साथ सूख जाए और इसको छूने पर स्मूथ प्रतीत हो। साथ साथ में इसका जो चमक है वो समय के साथ खराब ना हो। इतनी सारी चीजें थी वार्निश के बारे में। तो आप वार्निश का प्रयोग कहां कहां कर सकते हैं, जितना भी जितना भी एटमॉस्फेयर के इफेक्ट में खराब होने वाली चीजें हैं और आप उनकी सुंदरता को अंदर से देखना भी चाहते हैं। जैसे सागौन की लकड़ी, जब टिम्बर पढ़ रहे थे मैंने बोला था सागौन की लकड़ी पे पेंट नहीं किया जाता है क्योंकि इसके रेसे सुंदर होते हैं, तो हम चाहते हैं कि सागौन की लकड़ी को सब कोई देखे अच्छे तरीके से, इसके रेसे उभर के सामने आ जाए। तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या, डिफरेंट टाइप के वार्निश, उनका यूजेज, उनके बारे में और कौन से रेजिन का यूज कहां पे हम लोग कर सकते हैं। आई होप पेंट का पूरा कंसेप्ट हम लोग का खत्म। नोट्स एक बार रिवाइज कर लेंगे, एग्जाम जबरदस्त जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट. उसके बाद एग्जाम के टाइम में एक मास्टर क्लास भी मैं बना दूंगा रिवीजन के लिए, जिससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।